नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कंप्यूटर या Laptop Se, यानी दोनों से आप Zip File कैसे बना सकते हो और इस तरीके को आप विंडो 10, विंडो 8, विंडो 11 किसी में भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर आप Zip File तब बना सकते हो जब आपके पास विंडो हो। आप इसे अपने मैक में नहीं बना सकते हो, ध्यान रखिएगा, विंडो के लिए बता रहा हूँ मैं। तो मेरे पास चार फाइल है। बेसिकली हम Zip File तब बनाते हैं जब हमारी फ़ाइल थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी होती है या उसके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। मेरे पास ये चार फाइल है, ये वर्ड फाइल है जो कि मुझे किसी को भेजनी है Zip File बना के, और वो हमेशा Zip File बनी रहेगी, मुझे उसे लाइफ टाइम के लिए Zip File बनाना है। तो सबसे पहले अपनी फ़ाइल को देख लीजिए कहाँ पे है, उसे एक अलग फोल्डर या अलग लोकेशन पे ले आइए। मेरा है यहाँ पर डेस्कटॉप पर, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले अपनी फ़ाइल को सिलेक्ट करिए, सारी फ़ाइल सिलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको इस पर राइट क्लिक करना है, अपने माउस से राइट क्लिक करें, आपको मिलेगा यहाँ पे सेंड टू। सेंड टू पे क्लिक करें और आपको मिलेगा यहाँ पे कंप्रेस्ड जिप फोल्डर। इसके लिए हमें कोई अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, कंप्यूटर लैपटॉप में ये ऑप्शन बेसिकली पहले से ही होता है, बस आपके पास विंडो कंप्यूटर लैपटॉप होना चाहिए। तो कंप्रेस जिप्ड फोल्डर पे क्लिक करें तो हमारा यहाँ पे Zip File का फोल्डर आ चुका है। यहाँ पे आप इसका नाम डाल दीजिए, मैं करता हूँ माई बिल फाइल्स कर दिया मैंने, एंटर करता हूँ। अब इसे कोई भी, जैसे कि मैं इसे यहाँ पे करता हूँ, इसे कोई भी ओपन करेगा, मैं इसे किसी को सेंड करता हूँ तो उसको ये Zip File मिल जाएगी, तो वो इसे एक्सट्रैक्ट कर सकता है और यूज़ कर सकता है। अगर हम कोई सॉफ्टवेयर या कोई भी ऐसी चीज़ प्रोवाइड कराते हैं जिसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा है, ज़्यादा एमबी की है या जीबी में जा रही है वो, तो हमें उसे Zip File बनाना पड़ता है। तो हमारी Zip File बन गई है और आप इसे कहीं पर भी अपलोड, सेव या सेंड कर सकते हो। वीडियो पसंद आई है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।